हेलो दोस्तों, आज हम बना रहे हैं sweet potato और पटेटो की दो प्रकार की रेसिपी जो बहुत टेस्टी, बहुत चटपटी और क्रंची बनेगी। अगर आपके बच्चों को भी चाट खाना पसंद है तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए। अगर आप चाट खाने के शौकीन हैं तो आज हम वही चाट बना रहे हैं। sweet potato और पटेटो की दो प्रकार की बहुत चटपटी और बहुत जल्दी बनेगी। व्रत में भी आप इसे खा सकते हैं। जिसे बनाने के लिए हमने लिए हैं आलू। आलू को हम पहले धो करके कुकर में डाल लेंगे और इसमें पानी डाल लेंगे एक गिलास। उसके बाद इसमें हम एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से आलू में अच्छा टेस्ट आता है। उबालने के बाद अंदर तक नमक चला जाता है। अब इसे हम कुकर में रख देंगे गैस में। जब अच्छे से आलू हमारे उबल जाएंगे दो तीन सीटी लगाने के बाद उसके बाद निकाल लेंगे और इन्हें छील लेंगे। हमारे मीडियम साइज़ के आलू हैं, ना बड़े हैं ना ज़्यादा छोटे हैं। आलू जब भी छीलें थोड़ा सा गर्म ही छीलें। अगर आलू ठंडे हो जाते हैं तो अच्छे से नहीं छिलते, इसलिए हम गर्मा गर्म आलू छील लेंगे। छीलने के बाद इसे हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे। अभी हम तुरंत नहीं बनाएंगे इसकी चाट। जब हम छील करके रख देंगे उसके बाद हम इन्हें थोड़ा सा जो हमारी गदिया है हथेली से इसे दबा देंगे, जिससे आलू अंदर तक अच्छे से दब जाए। ऐसे आलू को, सभी आलूओं को चटका देंगे। उसके बाद एक कांटे वाली चम्मच लेंगे और इसमें निशान बना देंगे। ऐसा करने से आलू अंदर तक पक जाता है और इसमें मसाला अच्छे से चला जाता है। आलू तलने के बाद बहुत क्रिस्पी बनता है। पूरे आलूओं में हम दोनों साइड ऐसे ही निशान बना देंगे। अब हम रखेंगे पैन। पैन में डालेंगे एक बड़े चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा उसमें हम आलू रख देंगे फ्राई करने के लिए। ये चाट बहुत टेस्टी बनती है। मैं अपने बच्चों के लिए बना रही हूँ सुबह सुबह स्कूल के लिए। उन्हें ऐसी चाट बहुत पसंद आती है। पराठा के साथ वे स्कूल के लिए ले जाते हैं। आप भी अपने बच्चों के लिए लंच बॉक्स के लिए ज़रूर बनाइए, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगी। जब आलू हमारे एक साइड गोल्डन हो जाएंगे उसके बाद हम इन्हें पलट देंगे। अभी हमें ने इसमें कोई भी मसाला नहीं डाला है। देखो हमारे आलू कितनी जल्दी गोल्डन हो गए हैं और कितने अच्छे लग रहे हैं। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे।
देखो हम नमक डाला है, चिली फ्लेक्स, जीरा, थोड़ा सा हल्दी, सौंफ, काला नमक, अमचूर पाउडर और chaat masala एक चम्मच। chaat masala डालने से बच्चों को बहुत अच्छा लगता है ऐसा नाश्ता। अगर chaat masala डाला हो, वे पूरा नाश्ता चट करके आते हैं स्कूल से। ऐसा नाश्ता एक बार तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। देखो हमारे आलू दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन हो गए हैं। इन्हें हम पलट पलट करके अच्छे से सेंक लेंगे और अच्छे से मसाला मिला देंगे। उसके बाद डालेंगे इसमें धनिया पत्ती और फिर से मिला देंगे। लो हमारी आलू की चटपटी चाट बनकर तैयार हो गई है। इसे आप फ्राई आलू भी कह सकते हैं। अब इसमें धनिया पत्ती डालेंगे, थोड़ी सी आलू भुजिया डाल देंगे। ये तो बस देखने के लिए डाल रहे हैं, इससे कोई टेस्ट नहीं आता है। आलू हमारे इतने टेस्टी और चटपटे पहले से ही बने हैं। देखो हमारी कितनी अच्छी चाट बनकर तैयार हो गई है। अब हम बनाएंगे शकरकंद की चाट, जिसे बनाने के लिए हमने छः शकरकंद लिए हैं मीडियम साइज़ के। उन्हें भी अच्छे से हमने साफ कर लिया था ब्रश से, क्योंकि इसमें मिट्टी बहुत होती है। अब हम रखेंगे कुकर में और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, एक कप, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। हमने आधे गिलास पानी डाला है, पूरा पानी नहीं डाला है। और इसमें सीटी भी हमें बहुत कम लगाना है, दो सीटी, इसे ज़्यादा नहीं उबालना है। इतना उबालना है कि इसका छिलका आसानी से निकल आए। जैसे दो सीटी लग जाएंगी उसके बाद हम ढक्कन खोलेंगे और इन्हें निकाल करके एक प्लेट में रख देंगे। उसके बाद इसका छिलका निकाल लेंगे। ये शकरकंद की जो हम चाट बना रहे हैं, इसे आप व्रत में भी खा सकते हैं, क्योंकि इसे व्रत में खाया जाता है और बहुत टेस्टी भी बनती है। जब पूरे आलू छिल जाएंगे उसके बाद हम इसका दोनों साइड का भाग काट करके अलग कर देंगे और इसी गोल गोल पीस काट लेंगे, जिससे तलने में आसानी होगी। ऐसा नाश्ता बहुत जल्दी बन जाता है, बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और ना ज़्यादा मसाला, ना पीसने की, ना कोई तैयारी करने की कोई झंझट नहीं रहता है, बहुत जल्दी बन जाता है।
अब हम उसी पैन को रखेंगे, हमने साफ़ कर लिया है। जैसे ही तेल गरम होगा हम sweet potato रख देंगे। इसे भी गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। जब एक साइड ये गोल्डन हो जाएँगी उसके बाद हम इन्हें पलट देंगे। जैसे ही चार पाँच मिनट हो जाएँगे उसके बाद पलटेंगे। ये शकरकंद की चाट बहुत टेस्टी बनती है, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगी और हेल्दी भी होती है, क्योंकि मीठा खाना ज़्यादा बच्चे कोई भी पसंद नहीं करता, इसलिए आज हमने कुछ अलग बनाया है, बहुत चटपटी सी। अब इसमें डालेंगे हम काला नमक, एक चम्मच जीरा पाउडर, भुंजे हुए जीरा का पाउडर है। उसके बाद डालेंगे एक चम्मच chaat masala, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, ये टेस्ट के लिए है, बहुत इससे क्रंची सा टेस्ट आएगा, थोड़ा चटपटा सा। धनिया पत्ती डाल देंगे, थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे। इससे जो हमारी चाट है और भी टेस्टी और भी चटपटी बनेगी। और इसे अच्छे से मसाला इसका मिला देंगे पलट करके, नहीं तो कहीं नमक ज़्यादा होगा कहीं कम, इसलिए इसे मिलाना बहुत ज़रूरी है। अब इसे भी परोस देंगे। लो हमारी दोनों प्रकार की चाट बन गई है, बहुत टेस्टी, बहुत चटपटी और क्रंची सी बच्चों की मनपसंद रेसिपी आज हमने बनाई है, बहुत कम मसाले में और बहुत कम तेल में। और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। अभी तक मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए।